देखे टाटा पाबर अपरेटर ट्रेनी इंटर्वी कोस्चिन टाटा पाबर अपरेटर ट्रेनी इंटर्वी कोस्चिन टास्पर्मार्ण सब्जेस से देखे स्टेप टू में अभी दोकुमेंट वेरिफिक्शन के लिए प्रोसेस खतम हो गया होगा और स्टेप गान में था ह लोका राटन टेस्ट एक्जाम जिसमें 60 से 45 परसेंट राटन टेस्ट की मार्क चाहिए था जो सतेज मार्क होता है और कॉल लेटर आईटे इसको मंगा रहे हैं टाटा पाबर ने जो अपरेटर ट्रेनी की पोस्ट के लिए अब उसमें क्या होगा document verification अगार experience step 3 जो आपको एक साल के लिए 2 मार्क और minimum 5 साल का है तो 10 मार्क और maximum आपका 10 साल का है तो 20 मार्क देखिए टाटा बाबर का जो इंटर्वी होने वाला है उसमें आपको थोड़ा सा बैलेंस रखना पड़ेगा नर्बस नहीं होना है जिस तरह से उसका इंटर्वी होगा तो आप लोग तो सब PSS में काम कर रहे हैं तो जानते होंगे जो फीर इंटर्वी होगा तो यह जो सा अ prescriptionे गाले से प्रसक्राइब हैए तो यह जो सब्कुरेब और ये जी उट्ररी पोर्व यहाँ आर्णे में स्कुरेब कारीएक तो जोरूर कें देखिए जैसेँ विच टाइप अप्टास्फेर्मर यूज इन पी आसेस कोंचा टाइप का टास्फेर्मर यूज करते हैं और जो टास्परमर का सेकेंडरी साइट जो निट्रल पॉइंट में आर्थी हम क्यों लगाते हैं यह इंटर्वी का स्टेप फोर का यह बेहतरीन कोस्चिन है जैसे मैंने पहले जो जेटी का टाटा पाबर जेटी का में इंटर्वी निकाला था तो उसमें बहुत आदि मुझे लाइक किया है कि सारा आपका कोस्चिन आमको के बार पुछा गया है पाबर सबिस्टर्वी को बटा रहा हुं कि जो स्ट्रक्चर में गौन स्टाइब का टास्फरमर यूज होता है और secondary binding का जो neutral point है उसमें हम आर्थिंग क्यों लगाजता है तास्परमर टाइप देखते हैं मैं लिए टास्परमर बेसिकली थ्री टाइप का होता है cell type, code type and very type यह तीन टाइप का टास्परमर होता है cell type, code type and very type तो जो हम लोग का power service station है जो power service station में हम क्या करते है cell type टास्परमर यूज करते है जो टास्परमर का टाइप है तो इसमें बोल रहा है कि टास्परमर टाइप में जो PSS में हमने क्या करते है नंबर एक में जो है जो उसका क्या करते हैं कुण सा टाइप का सेलट का एंसर में होगा हमके लिते हैं सेल टाइप ठीक है और थेके इसमें इसमें पर्क क्या है आपको मैं बताता है को गुद को रोता है को जो को की बनावट एई सामने कि क्या यह रहता है ए जो कोड का टाइप जिसकी बनावट है इसे सेल टाइप कोड बरी डाइप और जिसमें व्लैट होता है टास्परमर ओल जिसमें फिलिंग करते हैं उसमें सेल टाइप का टासपरमर होता है ठीक है जो इंटर्विम आपको पुछा किया है पीएसस में हमने क्या किया है जो पाबर टासपरमर है कोन सा टाइप का है सेल टाइप का मैं बार बार बुर रहा है इसको इनको अपने याद रखेंगा ठीक है तो इसमें बुल रहे हैं वाए नीटल प्वेंड आर्थिंग कोश्चीन यह है यह सबसे बड़ा कोश्चीन है एक कोश्चीन आपको पूछा ऑड़ा गएगा घ्या यह लाइनमेन का जान कोश्चीन और लूगो पांत साल हो गया है शे साल हो गया काम करते हुए अगर आपको यह नहीं पता होगा जी इसका क्या काम है तो इसक और आहीं और इस तरह से बता रहे हूं उस तरह से जबाब भी जना है तेक्ट अपते कि वाने अर्थीं न्यूटे फ üzल्फ हमनेत इक संप्वाम्र का बाइंडिंग बनाए डेल टा एं्स टर्फा स्ट्र आपका डेलटा हुं इसको नाम देगा से थे और फ़ाई दे पें वी एंड न्यूट्र 뛰 य९ह मैं इसमों प्लें और आर्थिंग भी कनेक्टेट है मैं आर्थिंग का सिंग्डल बना दिया हूं और यह हो गया आपका स्टार और यह होगया डेल्टा बाइंडिंग का कनेक्शन का टाइप है कि अद्र ड़्या श्टर प्रामेरी सब्सक्राइब यहां और सभुलिष प्रामेरी फार्इटेंटेंड हुआ कार यह कुसरा को यहां परेुबदल isThere ऊप्रूमने पर यह यहां एक जोñेरेंडर को अग्यों तो अभी अव्य पॉर्ट ले लिया हूं यहां पर एक क्या करता हूं एक जट लगाते था हूं वाल्प लगाते था हूं और जब वाल्प को मैं क्या करूंगा बंद कर दूंगा तो इसका जो पानी है इस तरसे रहेगा थीक है इस तरह से आपका पानी है और आपका जो बाल्व है जो नौल हो बंध है नौल भी बंध है ठीक है और इसमें मैं क्या करता हूँ आपको पुरा विश्टा रूप में समझाने के लिए एक मेडागेराम अलग से गुर बनाता हूँ एसे मैं आपको समझ में नहीं भी आएगा तो मैं इस तरह से समझा दूँगा तो आपको एक बर में समझ में आएगा और जिंदे की बार आप भूलने सकते हैं दखिए मैंने बना दिया डल्ट स्टर का अरवई बी ठीक है यह आपका निटल पट है ठीक है यहां पर हमने यूज की हैं अर्थिंग यह आपका निट ह्वाई निट या आर्थिंग क्यों जरूरी है ठीक है why need ये आर्थिन कीउ जरूर दीए तो अभी gate क्या है आपका जो gate है जो null है आपका bond है null अभी आपका bond है तो पानी उसका इस तरह से है मतलब पानी इस तरह से है टीक है? एक साइट ज्यादा है और एक साइट कम है मतलब आपका टास्परमर का पोजीशन क्या रहेगा एसी रहेगा मतलब आर्थिंग अभी जुड़ा नहीं है अभी आर्थिंग ने जुड़ा मतलब आपका यह जो पड बनाया हूं उसका पानी एक साइट जादा है एक साइट कॉम है और बीच में आमने नलकू बन कर दिया ह तो टास्परमर का इसी कंडिशन में क्या हाल होता है जो फोल्टेज हो क्या होता है अन्वेलेंस हो जाता है जिसे आर में 650 वाई में 100C और बी में 30 नीटल का सथ देखेंगे तो इस तरह का फोल्टेज क्या होता है हम लोग को मैजर्मेंट होता है अब सूचिए में एक एक चुल दे रहा हो इस तरह का फोल्टेज क्या होता है में जर्मेंट होता है किस कंडिशन में गेट बंध है इसको ऑपरण कर देंगे किस्को इस नॉल को ओपन कर देंगे यह पट का नॉल को ओपन कर देंगे मतलब यहां जो नीटरल में हमने क्या करेंगे सिधा-सिधा आर्थिंग करेंगे आर्थिंग को जोड़ देंगे जब आर्थिंग को जोड़ देंगे तो यह पट का क्या होगा मतलब नॉल को ओपन कर देंगे दो यह पट का क्या होगा बैलेंस वाटर आपका फिलम हो जाएगा बैलेंस वाटर आपका फिलम हो जाएगा इसका मतलब जो टास्परमर का निट्रल में हमने आर्थिंग लगा देंगे तो क्या होगा हमको बैलेंसिंग बोल्टेज मिलेगा बैलेंसिंग बोल्टेज मिलेगा और उसमें टास्परमर को कोई खत्रा नहीं है लेकिन नीट्रल ने लगाएंगे तो टास्परमर का सेकेंडरी बाइंडिंग को लोड देजनें तो एफेक्ट पड़ सकता है और लोड नहीं नहीं तो कोई दिकत नहीं कर सकते हैं लेकिन योडि अपका लगाना जरूरी यह न्यूटन नीट्रल आपका लगालां दरू दिरी तब पॉड्ट का पानी बराबर हो जाता है मतलब आपका सेकेंड्री बाइन्डिंग ज오 स्टार का आपका सेक लिक कशितन है वहां पर हम्ने क्या करेता है अर्थीं। लगा देते हैं तब क्या होता है बोल्टेज आपका RY 440, YB 438, BR 440, इस तरह से मिलता है, नीट, इसलिए नीट है, बैलेंसिंग बोल्टेज के लिए ये नीट है, दोस्तों ये कोस्चिन आपको आएगा, ये कोस्चिन आपको पुछा जाएगा, इस कोस्चिन पुछना है, ये एक कोस्चिन एक ये जान लीजिए, भाई लोग, आपने इसको बार-बार देखिए, समझिए, मैं क्या बोला हूँ, जब हमने आर्थिंग लगा देंगे तो, बोल्टेज बैलेंस होगा, और कौन सा टाइफ का टास्परमा हम पी एसस में यूज करता है, वाई नीट, क्यूं है, वो आपको पुछ सकता है, अगर आर्थिंग भी है, और बोल्टेज बैलेंस नहीं है, तो क्या बोलेंगे आपने, उसका आर्थिंग और नीटरल पॉइंट का जो जहाँ पर कनेट है, वहाँ पर सही देंग से कनेट नहीं हुआ, या आर्थिंग आपका टूड़ी गया है, जहाँ खा काने के लिए, और ये रहेगा आपका जो आपका कोस्चिन, प्लीज आपने मेरे इजी लेटिकाल चेनल को लाइक, सब्ट्राइब, एंड शेर करिए, देखिए, एक कोस्चिन, एक इंटर्वी का कोस्चिन पांच मार का है, तो मैं ज़रूर चाल,